हेलो स्टूडेंट्स, आप सभी का अपने YouTube channel number one commerce education पर स्वागत है। आइए हम लोग अकाउंट्स का set one class eleven class eleven का अकाउंट्स का हम लोग सिर्फ और सिर्फ न्यूमेरिकल क्वेश्चन सॉल्व करेंगे स्टूडेंट्स। देखिए क्वेश्चन नंबर एट में न्यूमेरिकल है, ठीक है। क्या है, हमें वहाँ पे क्या फाइंड आउट करना है, दो चीज़ का फाइंड आउट करना है। पहला तो हम लोग डेप्रिसिएशन वैल्यू को फाइंड करना है और सेकंड डेप्रिसिएशन का रेट फाइंड करना है। तो ध्यान रखिएगा यहाँ पे जो हम लॉजिकल चीज़ बता रहे हैं ना कॉन्सेप्ट, उस कॉन्सेप्ट को आपको ध्यान रखना है। ये नहीं कि सिर्फ सिर्फ आपका क्वेश्चन यही आएगा एग्जाम में, ऐसा नहीं, क्वेश्चन वहाँ पे चेंज रह सकता है स्टूडेंट्स। तो आप सिर्फ कॉन्सेप्ट को समझेंगे कि किस तरीके से डेप्रिसिएशन वैल्यू फाइंड होती है और किस तरीके से इसका रेट निकलता है, ये कॉन्सेप्ट आप ध्यान रखेंगे। नहीं, ये नहीं सिर्फ कि आप क्वेश्चन ऐसा सॉल्व होती है, नहीं, कॉन्सेप्ट ध्यान रखेंगे किस तरीके से डेप्रिसिएशन फाइंड होती है। देखिए यदि हमारा कई मेथड है डेप्रिसिएशन वैल्यू फाइंड करने का, दो तीन मेथड आप कर सकते हैं। ऐसे मेथड तो कई है, लेकिन मुख्य रूप से एक है एस एल एम मेथड होता है, दूसरा डी बी ए मेथड है, अभी आगे हम लोग पढ़ेंगे। S L M straight line method और डॉन वैल्यू मेथड होता है। एक है, अगर यहाँ पे ये दोनों मेथड हमारे क्वेश्चन में यदि प्रेजेंट नहीं है तो यहाँ पे यानी क्वेश्चन में क्वेश्चन में हमारा कॉस्ट ऑफ एसेट्स वैल्यू और इंस्टॉलेशन, यानी ये दे भी सकता है नहीं भी दे सकता है, ठीक है, स्थापना भी है इसको कहते हैं। तो जो हमारा एसेट्स का कॉस्ट है वो, और यदि उस एसेट को इंस्टॉलेशन लगा है, स्थापना व्यय लगा है, तो वो वैल्यू, ठीक है स्टूडेंट्स, और उसमें से माइनस कर देंगे हम लोग स्क्रैप वैल्यू, यानी जो हमारा एसेट का वैल्यू, जैसे फॉर एग्जांपल कितना लगा है देख सकते हैं, क्वेश्चन में दिया एक लाख पचहत्तर हज़ार कॉस्ट लगा खरीदने का, और उस एसेट पर खर्च मेरा कितना हुआ है पच्चीस हज़ार। अगर आप देखेंगे तो टोटल मेरा कितना कॉस्ट हो गया, दो लाख का कॉस्ट हो गया। उसमें से स्क्रैप वैल्यू, स्क्रैप वैल्यू किसे कहते हैं स्टूडेंट, स्क्रैप वैल्यू समझिए, देखिए हम यहाँ पे सिर्फ सॉल्व नहीं कर दे रहे, इसको हम समझाने का प्रयास करें, क्योंकि सिर्फ यही क्वेश्चन नहीं रहेगा, क्वेश्चन वहाँ पे चेंज रह सकता है, तो आप समझेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन कोई दूसरा क्वेश्चन रहेगा तो आप इसी कॉन्सेप्ट से सॉल्व करेंगे। अब देखिए स्क्रैप वैल्यू जो है, स्क्रैप वैल्यू का मतलब क्या है कि बचा हुआ वैल्यू, जैसे कोई भी एसेट यदि हम परचेस करते हैं और जब हम उसको बेचने वाले रहते हैं तो एक कूड़ा भाव उसका मिलता है। मतलब आप अगर दस हज़ार का एक मोबाइल परचेस करते तो दस हज़ार में से आप उसको जब लास्ट में बेचेंगे तो वन थाउजेंड तो जरूर मिलेगा। तो एक्चुअल देखा जाए तो उसका आप कितना यूज़ किए हैं, नौ हज़ार का ही यूज़ किए, ना कि दस हज़ार का यूज़ किए। ये आप कॉन्सेप्ट ध्यान रखिएगा। तो डेप्रिसिएशन आपका यानी कि आप नौ हज़ार ही आप यूज़ किए हैं सेट, तो डेप्रिसिएशन जो आप एक एक हज़ार करके यूज़ किए एक एक साल का, वो आपका डेप्रिसिएशन है। तो यहाँ पे देखिए कि दस हज़ार जो एसेट्स था उसका दस हज़ार लास्ट में वैल्यू मिला, स्क्रैप वैल्यू उसी को कहते हैं, कूड़ा में बेच दिया गया। एक्चुअल देखा जाए तो दो लाख आपका कॉस्ट पड़ा, दस हजार स्क्रैप वैल्यू हुआ, एक लाख नब्बे हजार का आपका एसेट एक्चुअल रहा, जिसमें से आप पाँच लाइफ ऑफ ईयर यानी कितना साल आप यूज किया, बोल सकते हैं लाइफ ऑफ ईयर, ठीक है, कितना साल यूज किए और चला कितना दिन, तो पाँच साल चला, पाँच से एवरेज कर दीजिएगा तो कितना हर एक साल आप कितना यूज किए एसेट का, तो अड़तीस हजार का आप हर एक साल यूज किए, ठीक है। अब देखिए डेप्रिसिएशन निकालना मतलब रेट ऑफ डेप्रिसिएशन, तो आप जानते हैं किसी चीज़ का भी रेट अगर हमें निकालना है तो वो वैल्यू ऊपर में हो जाएगा, किसी चीज़ का भी वैल्यू का अगर रेट निकालना है तो ऊपर हो जाएगा। किसके बेसिस पर आप निकाल रहे हो, तो कॉस्ट के बेसिस पर निकालेंगे। किसके बेसिस पर, कॉस्ट के। ये अड़तीस हजार किसके बेसिस पर आया है, तो कॉस्ट के बेसिस पर आया, तो दो लाख नीचे हो जाएगा। परसेंटेज में कन्वर्ट करने के लिए क्या करते हैं, हंड्रेड से इंटू कर देंगे, दो और तीन जीरो कैंसिल हो गया, दो जीरो, और यहाँ से दो से भागा लगा देंगे उन्नीस, यानी कितना परसेंट डेप्रिसिएशन लगा है, तो उन्नीस परसेंट डेप्रिसिएशन लगा है, ठीक है। चलिए उम्मीद है कि आप सभी को ये कॉन्सेप्ट समझ में आया होगा डेप्रिसिएशन निकालने का, ठीक है।